साथियो एनर्सी की जो अंतिम लिस्ट है ये 31 सगस्त 2019 को पब्लिश की गई और इस लिस्ट में लगबग 33,37,671 लोगों ने क्लेम किया था कि मैं इस देश का नागरिक हूँ मुझे एनर्सी के लिस्ट में रखा जाया और उसमें 3,11,21,004 लोगों का नाम एनर्सी के सुची में आ गई पहला सुची दूसरा सुची और ये अंतिम सुची थी इसमें भी 19,6,657 लोगों का नाम कट गया और हम लोग को पहले जनकारी थी कि 7,00,000 मुशल्मान है और सारे 12,00,000 CSTOBC की लोग है अभी मेसराम साथ ने आज नई जनकारी दी केवल 5,00,000 मुशल्मान है और सारे 14,00,000 लोग जो है CSTOBC के लोग है इसका मतलब यह है कि जो ब्रामनवादी लोग है जो BJP की ब्रामनवादी सरकार है यह मुसलिम का नारा लगा रही है कि NRC बंगला देशी मुशल्मान लोग है उनको बगाने के लिए ऐसा यह लिस्ट बनाये जा रहा है लेकिन वास्तव में जो CSTOBC के जो लोग है उनका नाम NRC से काटा गिया है इवेन आसाम में जो मुसल्मान लोग है यह मुशनमान लोगों का जो नाम काटा गिया है यह मुशल्मान लोग भी मुल भारत के रहने वाले लोग है वो असाम के मुल रहने वाले लोग है उनका भी नाम असमिया असाम के रहने वाले जो असमिया मुसल्म है उनका भी नाम काट दिया गिया जो बंगला देशें नहीं आए इसका मतलब यह है कि पावर में अभी ब्राह्मन वादी बादी ताक्ते हैं उन्होंने समिधान को एक साइड में कर दिया है और उन्होंने ब्राह्मनवाद को भारत बर्ष में लागो किया हुआ है उसका जो प्रत्यक्ष नजारा है वो एनर्सी का लिस्ट देखने को मिलेगा मैं अभी डिटेल से बताऊंगा एनर्सी कहती है कि 24 अपरेल 1971 के मीड़नाइट के तक जो लोग आसाम में आ गए उनको भारतिया नागरिक माना जाएगा और इसके बाद 25 मर्श से 1971 से के बाद जो आए है आसाम के लिए औल इंडिया के लिए नहीं तो वो भारत के नागरिक नहीं माने जाएगे वो भंगला देशी घुस्पैटिये माने जाएगे अभी जो एनर्सी की लिस्ट बनाई गई है उसमें आसाम के गाउं गाउं में जाकर मैंने मिटिंग लिए बहुत सारे गाउं तो यूपी बिहार के बालमी की लोगों का है बहुत सारे गाउं रविदास को मनने वाले लोगों का है उनका नाम NRC में नहीं है और बहुत सारे गाउं ऐसे बंगाली लोगों के हैं जो अंग्रेजों के जब यहां अंग्रेज थे 1947 के पहले से ही वो गाउं बसे हुए है उन सारे गाओं के लोगों का जो मुल्लिवासी लोग है उनका नाम NRC के लिस्ट से हट गिया है अब सवाल यह है कि समिदान हमारे पक्ष में है प्रोसेडियोर हमारे पक्ष में है ऐसा क्यूं हो रहा है तो ऐसा इसलिए हो रहा है इन ब्राह्मनवादी ताकतों को हम ही ताकत दे रहे हैं हम ही ताकत दे रहे हैं और हमारे ताकत से हे वो उपर बैठ रहा है और समिधान को ताके रख ताके पर रख कर हमारे साथ जितना अंग्याय करना चाहता है वो करना को कर रहा है यह जो सिस्टम बनावा इस सिस्टम को जब तक हम रोकेंगे नहीं तब तक समश्य का समाधान होने वाला नहीं है उनको ओपर से उतारना ही पढ़ेगा किसी भी किमत पर उतारना पढ़ेगा और जो ताकत हम लोग दे रहे हैं किसी भी किमत से किसी भी तरीके से वो जो ताकत का flow है उसको रोपना पढ़ेगा इस तीन परसेंट ब्राह्मन हमारे ओपर हावी है यह NRC का मुद्दा अभी नहीं है, अभी से नहीं है 1951 में पहली बार NRC बनाई गई अभी 2019 में यह NRC की अंतिम सुची आई है तो 1951 में जो आई थी, उस समय तो कॉंग्रेस की सरकार थी उस समय वीजेपी की सरकार नहीं थी और बीजेपी क्या है उस समय लोगों को मालूम भी नहीं था और यह जब कॉंग्रेस की सरकार है यह सुध्ध विशुध रुप से ब्रामनों की सरकार, ब्रामनों की पार्टी है भूल मत करेंगे सोचने की यह जब कॉमनेस हैं विशुद दुरूप से ब्राहमनों की है बीजेपी तो है ही है तो जो यह जो पार्टियों में जो ब्राहमन लोग बैठे हुए हैं यह वहाँ समस्या का निर्मान कर रहे हैं और हमारे लोग उन ही पार्टियों को ताकत दे कर हमारे ओपर ही अन्या अत्याचार करने का लाइसेंस दे रहे हैं यह लाइसेंस को बंद करना होगा और यह लाइसेंस कब बंद होगा जब हैस्सी, हैस्टी, ओबीसी और माइनरेटी की लोग एक जगह आकर बैठेंगे अपनी शमश्याओं के लिए डिसकशन डिबेट करेंगे और निर्ने पारित करेंगे कि आज के बार हम इन ब्राह्मनबादी पार्टियों को एक नए का भी थाकत हम नहीं देंगे उस दिन भारत के तकदिर बदल जाएगे साथे हो आसाम में जितने भी रहने वाले जो लोग है आज के तारीक में मैंने बहुत सारे गाओं में घुमा इवेन मेरा जो जनम है वो जनम भी आसाम का है पड़ाई लिखाई भी मेरी मेट्रिकुलेशन तक आसाम में हुई आसाम में जो लोग आज के तारीक में रह रहे हैं वो 99% 71 के पहले आई हुए लोग है 99% और बहुत सारे ऐसे लोग है जो आजादी के पहले आकर गाओं के गाओं बस गए 1828 में आसाम स्टेट पहली वर ब्रेटिस इंडिया के कबजे में आया 1828 में पहली बर ब्रेटिस इंडिया के कबजे में आया और 1849 में पहला टी गाओं ब्रेटिस के द्वारा इस्टेबलिस की गई पहली बार और जो टी गाओं इस्टेबलिस की गई उस ती गार्डेन में काम करने वाले जो लेवर है वो लेवर को कहा से उठाया दियार के आदिवाशी के जंगल से संथाल परगना के जंगल से छोटा नाधपूर के जंगल से और बहुत सारे 36 गर के जो सत्मामी लोग है उन लोगों को उठाकर अंग्रेज आसाम में लेकर गए यहां से माइगरेशन शुरू हुआ और वो लोग चाय बगान में अपने आप चाय बगान नहीं आ गई आसाम जंगल से बढ़ा हुआ प्रदेश है और जंगल को काट कैट कर हमारे मुल्नेवासियों ने चाय की बगान लगाई 1849 से बता रहा हूँ और 1849 से इतनी जंगल बीहर जंगल में जो जंगली जानवा रहते हैं उनको काट कर चाय बगान इस्टेबलिस किया आज उन आदिवासी लोगों का इस्थिति क्या हो मलूम है आज उनको टी ट्राइब के नाम से जाना जाता है और ये टी ट्राइब के लोगों को आज के तारिख में जो चाय बगान में काम करने वाले लोग हैं उनके अपने नाम पर एक इंच की भी जमीन नहीं है क्योंकि वो सारे का सारे ती गार्डिन के स्टेट में काम करने वाले लोग हैं तो वो स्टेट के लोग उनको क्वार्डर बना कर दी हुई है उसमें रह रहे हैं उनके नाम पर एक इंच की जबीन भी नहीं है 1939 से 1839 से रह रहे हैं इसके बाद जब कॉमुनिकेशन का बहा हुआ तो इस्टीमर ब्रह्मोपुत्र और गंगा के नदियों में अंग्रेजी ने चलाई एक इस्टीमर इलावा तक आती थी और एक इस्टीमर ब्रह्मोपुत्र नदी से होते हुए सीरे बहुत सारे लोग आजाधी के पहले अंग्रेजों के जमाने में बंगाल में मरख रहने वाले जो S.C.S.T. O.B.C. और माइनुरिटी के लोग थे वो लोगों का माईग्रेशन हुआ सामने आजाधी के पहले और वो भी मजबूरी थी क्या मजबूरी थी कि बंगाल में निल विद्रो हुआ और बहुत सारे विद्रो हुए और जो जमिन दारी प्रता बंगाल में जो आई इसके कारण उनका जीना मुस्किल हो गया तो अपने परिवार के बचाने के तलास में वो आसाम के जंगलों में गए और आसाम के लोगों ने उनको गले लगा कर वेलकम किया जो वहां के मुल्यवासी लोग हैं आसाम के लोग गले लगा कर उनका वेलकम किया कि ऐसा करो यहां की जमीन तुम टाट लो और खेती करो रहो यहां उन लोगों ने इस्टेब्लिस करवाया और बड़े पैमाने पर आजादी के पहले बहुत सारे गाउ बंगाल से गए हुए जो उस समय इंडिया थी वहां के गए हुए लोग वहां पर इस्टेबलीस हो गए गाउ के गाउ इस्टेबलीस हो गए और इस तरह से बड़े पैमाने पर वहां पर बहुत सारे स्टेट से ब जब मान सिंह असाम पर आकरमन करने के लिए जब गया तो उसमा अहोम का साशन था और अहोम का साशन होने के साथ साथ अहोम के जो सिनापती थे उन्होंने ब्रह्मोपुत्र के नदी पर आज की जो गुवाटी है वहाँ पर ब्रह्मोपुत्र में सराइगाट इक जगाए जहा के अंदर में पानी के अंदर में युद्ध हुआ मान सिंग को रोकने के लिए और उस समय के ओम राजा ने पंजाब के राजा से कोटेक किया कि हमारे उपर आकर्मन हुआ है हमें 500 सैनिक दिया जाए उस जमानी के बात कर रहा हूं और वहां पंजाब के राजा ने लंबे मेरा एक रिलेटिव है तीन सुक्या डिस्टिक में आपको सुनकर आश्चर्ज होगा वह मूल रहने वाले हैं अमबेट करनेगर यूपी के हमारे रिलेटिव है उनका फैमले 200 साल पहले उदर गया एक 200 साल नहीं 200 साल पहले गये और बहुत सारे लोग जो बर्मा में थे जब देश आजाद होगा तो बर्मा भी अलग हो गया तो बहुत सारे लोग उदर से जब बर्मा से आये तो आसाम में चले गये आसाम में इस्टेबलिस हो गये आजादी के समय और आज भी उनका परिवार उधर है उनका भी नाम NRC के लिस्ट से गाइब है डॉकुमेंट होने के बाबजूद ऐसा नहीं है कि डॉकुमेंट उनके पास नहीं है डॉकुमेंट है उसके बाबजूद भी उनका नाम NRC के लिस्ट से गाइब है हमारे मामा जी जो रहते हैं तीन शुक्या में उनका सेकेंड लिस्ट से नाम गायद था अब थर्ड लिस्ट में बिहार गए और बिहार में जो जाने से पहले जो मिस्राम साब ने जो पाथ सितंबर को जो कारिकरम किया वहां गवाटी में गए और इस मुद्दे को उठाया कि बंगला देश में रहने वाली लोग बंगला देशी हो सकते हैं लेकिन बिहार और पंजाब और उत्तर परदेश में रहने वाले लोग बंगला देशी कैसे हो सकते तो सरकार के निंद टूटी तो उन्होंने जो नाजायस तरीके से एक्स्क्लूट करने गा जो तरीका अपनाया था उसमें थोड़ा नॉर्मलाइज किया और कहा कि इन परदेशों में रहने वाले जो लोग है उनके वहाँ से कोई भी सर्टिफिकेट लाके देते है तो हम उनको नर्सी में लिस्ट डाला जाएगा और बड़े पैमाने पर जो है लिस्ट में आया फिर भी बहुत सारे लोग का लिस्ट में नहीं है दूसरे परदेशों से गए हुए लोग ये जो सत्यरास का जो कारिकरम हमारे देश में हो रहा है ये सूनियोजित तरीके से हो रहा है समिधान के दैरे में नहीं हो रहा है अभी रंजन गोगोई चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रिटायर हो गए है उन्होंने ही केस फाइल किया था गवार्टी हाई कोट में ये विदिशी लोग को बाहर करो और फैसला भी वो देने वाले वही गाइडलाइन भी देने वाले लोग वही सुप्रिम कोट में जाने के बाद जो कह रहा है कि यहां के मुल्लिवासियों को बाहर करो और वही सुप्रिम कोट में बैठा हुआ आदमी गाइडलाइन दे रहा है तो क्या वो सही से पालन होगा नहीं होगा पूरे देजबर से जो परण्य परदेशों से गए हुए लोग है उनके SCST OBC के मुस्लिम का नहीं करा हूँ SCST OBC के बड़े लोगों बड़े पैमाने पर लोगों के नाम कटे हुए हमारे कारी करता है Gopal सरकार्ची उनके पिता जी का नाम है in RCR के list में मा का नाम नहीँ उनका एक भाई का नाम है एक भाई का नाम नहीँ अब एक बहन का नाम नहीँ अब बहाँ पर जो भारत का नागरिक है उसकी एक बेटी भारत का बंगला देश का बिदेशी कैसे हो सकता है इसका मतलब यह है कि वहाँ जो खेल हो रहा है प्राह्मन बादियों के द्वारा यह खेल अलग तरह का है यह जान पूश कर H.C.H.T.O.B.C. के लोगो को वहाँ से एक्स्क्लूट किया जा रहा है और नाम दिया जा रहा है कि मुस्लिम लोग है मुस्लिम लोग वो इसलिए दे रहे हैं कि बंगला देशी मुसल्मान के नाम पर पूरे देश बर में समर्थन यह B.J.P. और कॉंग्रेस को मिलने लगे बंगला देशी मुसल्मान के नाम पर और वास्तव में काट रहे हैं SCST OBC के लोगों का और जो असाम में रहने वाले जो मोल लोग हैं मुल्लिवासी मुस्लिम लोग हैं उनका नाम कट रहा है आपको सुनकर राश्चर जोगा भारत के राश्टर पती हो गया खुकरुदीन अली आहमद उनके परिवार के लोगों का नाम नर्सी के लिष्ट से गायब है इसका मतलब खेल कुछ और चलता है साथियो अभी पूरे देश भर में ये जो एनर्सी बनाई इसमें 14 डॉकुमेंट्स माने गए थे आसा में जो एनर्सी बनी उसमें 14 डॉकुमेंट्स माने गए थे 1951 में जो एनर्सी बनी थी उसकी लिस्ट 1971 के पहले जो मतताता सुची था उसकी लिस्ट उसमें नाम होना चाहिए लेंड और टेनेंसी का रेकोर्ड होना चाहिए और कोई कोड का रेकॉर्ड होना चाहिए, चोओदा डॉकुमेंट मांगा गया था हमारे SCSTOBC के बहुत सारे लोगों के पास सिटिजन्सिप सर्टिफिकेट था पास्पोर्ट था इसके बावजूद भी उनका नाम नाम नर्सी में नहीं आया इसका मतलब जान बुच के किया है और मेक्जिमन परिवार में से एक या दो SCSTOBC के लोगों का नाम काट दिया है अब आने वाले समय में जदी ब्रामन बादी बेवस्ता ज़्यादा मजबूत हो गई वो लोग क्या करेंगे कि ए एनर्सी में तुम्हारा एक आदमी बिदेशी है चलो तुम्हारा पूरा का पूरा परिवारी बिदेशी है ऐसा घोशित कर देंगे तो क्या करेंगे कर सकते हैं सर्टिफिकेट जब मान नहीं रहेंगे तो आप मान नहीं रहें तो उस बाद में भी नहीं मानेंगे